अगर एक किडनी बेचकर मोबाइल खरीदा हुआ खो जाता है तो दूसरी किडनी फेल होने का चांस बहुत ज़्यादा हो जाता है। अरे ये तो राइमिंग हो गया। दोस्तों अगर आपका फ़ोन अब खो गया तो अब आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट ने एक नया पोर्टल चालू किया है जिससे कि आपका खोया हुआ फ़ोन को ब्लॉक करती है और उसे खोजने में आपको मदद करती है। और अगर आपका फ़ोन मिल भी गया किसी को तो उसके यूज करने के लायक कभी नहीं रहेगा। तो ये सब चीज़ें आपको कैसे करनी है, आइए हम जानते हैं आज इस वीडियो के अंदर। दोस्तों अगर आपका फ़ोन खो जाता है तो आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है उसे आपको सबसे पहले फॉलो करना होगा। जैसे कि अगर आपका फ़ोन खो गया तो कहाँ पे खोया था उसका लास्ट लोकेशन आपको याद रखना है, किस डेट को खोया था वो भी याद रखना है, और आपको अपने साथ आपका IMEI number, अगर आपने उस फ़ोन में 2 सिम कार्ड लगा रखा था तो दोनों फ़ोन नंबर, और यहाँ तक कि आपको एक पुलिस कंप्लेन भी करवानी होगी, तब जाकर आप इस नए गवर्नमेंट के लॉन्च हुए पोर्टल में आप अपना कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं। अगर आपने ये सब ओके कर लिया है तो आइए हम चलते हैं उस वेबसाइट पे और देखते हैं कैसे हमें कंप्लेन करनी है। तो सबसे पहले आपको गूगल करना है CEIR। यहाँ पे फर्स्ट वाला जो वेबसाइट है इसके अंदर आपको चले आना है। तो यहाँ पे 3 ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ब्लॉक करने का, अगर आपका फ़ोन खो गया तो उसे ब्लॉक कैसे करना है, और दूसरा अगर आपका फ़ोन मिल गया तो उसे अनब्लॉक करने का, और तीसरा यहाँ पे जो आपने रिक्वेस्ट डाला है उसको चेक करने का। तो यहाँ पे हम मोबाइल को सबसे पहले ब्लॉक करेंगे। तो कैसे करना है, तो यहाँ पे डिवाइस का आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डालना है, पहला मोबाइल नंबर और दूसरा मोबाइल नंबर, यानी कि सिम 1 और सिम 2 दोनों मोबाइल नंबर डालना है, और IMEI number भी यहाँ पे आपको दोनों ऐड करना है। अगर आपको IMEI number पता करने नहीं आता है तो बॉक्स के ऊपर IMEI number दिया होता है तो वहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने डिवाइस का ब्रांड डालना है, उसका मॉडल नंबर ऐड करना है, और इतना करने के बाद यहाँ पे आपको जब आप दुकान से खरीद रहे थे फ़ोन को तो उसका इनवॉइस यहाँ पे आपको ऐड करना है, अपलोड करना है। यहाँ पे आपका फ़ोन कहाँ पे खोया था उसका एड्रेस, कब खोया था, यहाँ पे आपको डेट एंड टाइम डालना है। यहाँ पे आपको किस स्टेट में आपका फ़ोन खोया था वो सेलेक्ट कर लीजिए, डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है वो सेलेक्ट कीजिए, आपका पुलिस स्टेशन कहाँ पे है वो भी यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए।
एंड जो आपने कंप्लेन दर्ज कराई है उसकी कंप्लेन नंबर यहाँ पे ऐड कीजिए और प्लस में उसकी एक कॉपी को यहाँ पे अपलोड करना है। अब यहाँ पे आप अपना पर्सनल डिटेल डाल दीजिए, आपका नाम, एड्रेस, आपकी आइडेंटिटी एंड यहाँ पे आप अपलोड कर दीजिए। एंड यहाँ पे आपको डालना है आइडेंटिटी नंबर, यानी कि अगर आधार कार्ड का नंबर है तो उस आधार कार्ड का यहाँ पे आप नंबर ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे आप अपना डाल दीजिए ईमेल आईडी, प्लस में यहाँ पे आप ओटीपी के लिए एक मोबाइल नंबर ऐड कर दीजिए। इस मोबाइल नंबर को आपको याद रखना है क्योंकि अगर आप जब अपना फ़ोन को अनब्लॉक करने जाएंगे, जब आपका फ़ोन मिल जाएगा, तब यहाँ पे आपको ये ओटीपी वाला मोबाइल नंबर चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप इसे सबमिट कर दिए हैं तो अब आप आ जाइए होम पेज में और यहाँ पे आप दूसरे वाले ऑप्शन के बारे में हम बता देते हैं। जब आपका अगर फ़ोन मिल जाता है तो ये दूसरा वाला ऑप्शन आपके लिए काम करेगा। तो जो आपको रिक्वेस्ट आईडी वहाँ पे ब्लॉक करते समय जो मिली थी उस रिक्वेस्ट आईडी को यहाँ पे डालना है। जो ओटीपी आपने प्रोवाइड किया था जिस मोबाइल नंबर पे, वो वाला नंबर यहाँ पे ऐड करना है और यहाँ पे आप नया वाला नंबर ऐड करके एक नया ओटीपी प्राप्त कर लीजिए एंड गेट ओटीपी पे क्लिक करके सबमिट कर दीजिए। इतना करने के बाद अगर आपका अभी तक फ़ोन नहीं मिला है तो यहाँ पे चेक रिक्वेस्ट स्टेटस पे जाकर आप अपना रिक्वेस्ट आईडी सबमिट करके आप अपने मोबाइल के खोए हुए मोबाइल का रिपोर्ट देख सकते हैं। तो दोस्तों यही रही गवर्नमेंट की नई पोर्टल। इस पोर्टल से आप अपना खोया हुआ फ़ोन को वापस लाने में ये वाला पोर्टल हेल्प करेगा आपको। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये अभी सिर्फ दिल्ली और महाराष्ट्र के लिए ही अवेलेबल है। उम्मीद करते हैं कि हमारे स्टेट के लिए भी ये अवेलेबल जल्दी हो जाए। नीचे कमेंट करके आप बताइएगा क्या ये गवर्नमेंट की तरफ से एक सही स्टेप लिया गया है या नहीं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप इस तरीके से आप अपना कंप्लेन दर्ज करा लेंगे और आपका खोया हुआ फ़ोन किसी के हाथ में ना पड़े एंड पड़े भी तो वो उसे यूज करने के लायक ना रहे।